नमस्कार, शो में आपका स्वागत है। नवीनतम विकास में पूर्व फ्रांसीसी राष्ट्रपति निकोलस सरकोजी ने एक बार फिर 2012 के अपने असफल चुनाव अभियान में अभियान खर्च सीमा को पार करने के लिए अपनी सजा की अपील की है। फैसला पेरिस कोर्ट ऑफ अपील द्वारा सुनाया गया, जिसने 2021 में दी गई मूल एक साल की जेल की सजा को बरकरार रखा। हालाँकि इसे निलंबित कर दिया गया था, जबकि सरकोजी ने अपनी अपील जारी रखी थी। सरकोजी, जो अब उनहत्तर वर्ष के हैं, को बाइगमेलियन नामक एक जनसंपर्क फर्म के माध्यम से अपने अभियान को अवैध रूप से वित्त पोषित करने का दोषी पाया गया था, जिसे रैलियों और कार्यक्रमों को आयोजित करने के लिए काम पर रखा गया था। अदालत ने निर्धारित किया कि सरकोजी के अभियान ने 22.5 मिलियन यूरो की कानूनी सीमा से लगभग दोगुना खर्च किया था। बाइगमेलियन ने अधिक खर्च को छुपाने के लिए नकली चालान जारी किए थे। सरकोजी की रक्षा टीम ने पूरे मुकदमे के दौरान अपनी बेगुनाही बरकरार रखी है, ये तर्क देते हुए कि वह अवैध गतिविधि से अनजान थे और अधिक खर्च करना उनके अभियान कर्मचारियों द्वारा कुप्रबंधन का परिणाम था। हालाँकि अभियोजन पक्ष ने सफलतापूर्वक तर्क दिया कि सरकोजी ने व्यक्तिगत रूप से धोखाधड़ी योजना को मंजूरी दे दी थी। ईमेल और गवाही से उनकी संलिप्तता का संकेत मिलता है। नवीनतम फैसला सरकोजी के लिए एक बड़ा झटका है, जिन्होंने लगातार किसी भी गलत काम से इनकार किया है। उन्होंने सजा को पलटने के लिए मामले को फ्रांस की सर्वोच्च अदालत कोर्ट ऑफ कैसेशन में ले जाने की कसम खाई है। अपील के नतीजे का असर सरकोजी की राजनीतिक विरासत और भविष्य की महत्वाकांक्षाओं पर पड़ सकता है।